नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पर। साथियों, यहाँ पर मैं एलडीसी ज्वाइनिंग की एक महत्वपूर्ण अपडेट प्रोवाइड करने वाला हूँ, तो इसके लिए आप वीडियो को पूरा देखें। साथ ही साथ यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं बेल आइकन अवश्य प्रेस कीजिए दोस्तों, ताकि आगे आने वाली समस्त महत्वपूर्ण अपडेट आपको मिलती रहे। साथियों, इस अपडेट के माध्यम से मैं उन अभ्यर्थियों को जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ जो अभ्यर्थी बैकलॉग के माध्यम से एलडीसी में चयनित हुए हैं और एलडीसी में चयनित होने के पश्चात जिन अभ्यर्थियों को शिक्षा विभाग अलॉट किया गया है, उन अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण अपडेट है। इसमें पीएच बैकलॉग व सामान्य बैकलॉग अभ्यर्थी सभी के लिए यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बात करूँगा पीएच बैकलॉग वाले अभ्यर्थियों के लिए, जिनकी प्रोसेस थोड़ी तेज़ चल रही है क्योंकि वहाँ पर कम अभ्यर्थी हैं। सबसे पहले यहाँ आप देख लीजिए, कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर से एक सूचना है। इसमें दे रखा है कि कनिष्ठ सहायक भर्ती 2013 में चयनित तिरपन दिव्यांगजन जो कि पीएच कैटेगरी से बैकलॉग शिक्षा विभाग में चयनित हुए हैं और तीन सौ पिचासी अभ्यर्थी जो एससी एसटी बैकलॉग से शिक्षा विभाग में चयनित हुए हैं। इसमें तिरपन अभ्यर्थियों को दिनांक 19 अक्टूबर 2020 सोमवार को बीकानेर के शिविरा प्रकाशन भवन के पुस्तकालय हॉल में ऑफलाइन तौर पर डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट के लिए बुलाया गया है। वहीं से इन्हें डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट किया जाएगा एवं एससी एसटी बैकलॉग के जो अभ्यर्थी हैं, जो तीन सौ पिचासी अभ्यर्थी हैं, उन्हें दिनांक 20 अक्टूबर 2020 मंगलवार को ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट की सूची प्रोवाइड की जाएगी। तो जो अभ्यर्थी बैकलॉग से शिक्षा विभाग में चयनित हुए हैं, चाहे वो पीएच कैटेगरी के हो, चाहे वह एससी एसटी बैकलॉग कैटेगरी के हो, सारे अभ्यर्थियों को जो लंबा इंतज़ार था डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट का या ज्वाइनिंग प्रक्रिया की एक नेक्स्ट प्रोसेस का, वो प्रोसेस अब ख़त्म होने वाली है कि पीएच बैकलॉग वाले अभ्यर्थियों को ऑफलाइन तौर पर बीकानेर में बुलाया गया है, जहां पर बोर्ड है और बोर्ड में जाने से पहले जो अभ्यर्थी पीएच बैकलॉग कैटेगरी के हैं, उन अभ्यर्थियों से एक अनुरोध है कि अपने सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रखें और समस्त डॉक्यूमेंट को साथ लेकर ही जाएं। जितना हो सके अगर आपके पास पुलिस वेरिफिकेशन और हेल्थ सर्टिफिकेट हेल्थ सर्टिफिकेट मूल रूप से जहाँ पर आप ज्वाइन करते हो वहाँ ज़रूरी है, लेकिन पुलिस वेरिफिकेशन अगर आपके पास बना हुआ है तो उसको अवश्य लेकर जाएँ। साथ में उसकी दो या तीन एक्स्ट्रा कॉपी आपके साथ होनी चाहिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या का सामना न करना पड़े। और S C S T backlog वाले जो अभ्यर्थी है, तीन सौ पचासी अभ्यर्थी जो लगातार एक ही बात पूछ रहे थे कि डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट की लिस्ट कब आएगी, तो उनका लंबा इंतज़ार जो कि 24 सितंबर तक उनकी डिस्ट्रिक्ट चॉइस अलॉटमेंट की सूची भरवा ली गई थी, उनका इंतज़ार 20 अक्टूबर को ख़त्म होने वाला है। 20 अक्टूबर को उन्हें डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट की लिस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। जैसे ही लिस्ट आएगी मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड करा दूंगा दोस्तों। और यहाँ पर चयनित अभ्यर्थियों के रजिस्ट्रेशन दिनांक ये उन अभ्यर्थियों के लिए दे रखा है जो अभ्यर्थी पीएच बैकलॉग वाले हैं, तो इनके बारे में मैंने बता दिया है कि चयनित अभ्यर्थियों के रजिस्ट्रेशन दिनांक 19 अक्टूबर को सुबह साढ़े दस से साढ़े ग्यारह के बीच हो जाएगा और उसके बाद में काउंसलिंग प्रक्रिया दोपहर बारह बजे प्रारंभ कर दी जाएगी। उसके माध्यम से ही इन्हें जिले आवंटित किए जाएंगे। और यहाँ पर आप देख लीजिए, साफ दे रखा है कि काउंसलिंग में उपस्थित होने होने वाले अभ्यर्थी अपनी फ़ोटो युक्त आईडी प्रति एवं मूल दस्तावेज के साथ आएंगे और काउंसलिंग हॉल में अभ्यर्थियों को 10-10 की वरीयता में शामिल किया जाएगा। तो ये मैं आपसे पहले बता चुका हूँ। और आपको इस परफॉर्मे को अवश्य तैयार करना है जो अभ्यर्थी पीएच कैटेगरी के हैं, ध्यान रखें इस परफॉर्मे को अवश्य तैयार करके ले जाना है। इस परफॉर्मे में आपको अपना नाम, पता, पिता का नाम, जन्मतिथि वगैरह सब भर के ले जाना है और आपको क्या मेरिट दी गई है वो मेरिट भी आपकी यहाँ पर इंक्लूड होगी। साथ में अभ्यर्थी के हस्ताक्षर, उसके बाद मोबाइल नंबर वगैरह, ताकि आपको वापस पर्सनली इन्फॉर्म करके ये बताया जाए कि आपको उस दिन वहाँ पर जाकर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काउंसलिंग करवानी है या ज्वाइनिंग प्राप्त करनी है। पीएच वाले अभ्यर्थियों को सारी जानकारियाँ ऑफलाइन मिल पर्सनली मिल रहे की ज़्यादा चांस हैं। बाकी जो तीन सौ पचासी अभ्यर्थी हैं S C S T backlog वाले, उन्हें जानकारी वेबसाइट पर प्रोवाइड की जाएगी दोस्तों। और आशा करूंगा कि आगे भी इसी प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट के लिए हमारे साथ आप जुड़े रहेंगे दोस्तों। धन्यवाद।